हाय एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं POPULATION EDUCATION। ये हमारा SSUNIT-4 है एजुकेशन में, ट्वेल्थ क्लास में, तो आज हम ये कंप्लीट करेंगे POPULATION EDUCATION। तो सबसे पहले POPULATION EDUCATION होती क्या है? POPULATION EDUCATION means to educate people about the needs, importance and methods of population control. तो हम बोल सकते हैं POPULATION EDUCATION क्या होती है, यानी जो पॉपुलेशन हो रही है ना, जो बढ़ रही है अभी, उसके रिलेटेड जब हम, जो हमारे स्कूल में लोग हैं या बच्चे हैं, उनको हम जब एजुकेशन देते हैं, उनको हम बताते हैं कि जो पॉपुलेशन है इसको कंट्रोल करने की क्या ज़रूरत है, क्या इम्पोर्टेंस है और किन मेथड्स को हम यूज़ करके इसको पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकते हैं, और कंट्रोल नहीं करेंगे तो उसके क्या हमें नुकसान फिर आगे जाके हो सकते हैं। Sometimes the term is confused with family planning and sometimes even with sex education, but it should be kept in mind that POPULATION EDUCATION is the knowledge about the dangers of overpopulation and also a need to understand the importance and way of its control. तो कभी-कभार क्या होता है, ये बोला जाता है कि जो ये, अम, जो फैमिली, जो हमारी POPULATION EDUCATION, ये क्या होता है, फैमिली प्लानिंग, अ, हो, उसके रिलेटेड है, या सेक्स एजुकेशन जो बच्चों को देते हैं हम उसके रिलेटेड है। तो ये वैसे नहीं है, ठीक है। इसमें हमें याद रखना है कि जो POPULATION EDUCATION है, इसमें हम बताते हैं कि इसमें ये सारा तो होता है, ये इसके कुछ पार्ट्स हैं, बट उतना नहीं इसमें होता है, ठीक है। इसमें हम मेन फोकस हमारा होता है, जब हम POPULATION EDUCATION जब दे रहे होते हैं, इसमें हमारा मेन फोकस होता है कि हम बच्चों को बताएँ, लोगों को बताएँ कि, अ, जो ओवर पॉपुलेशन है उसके आपको डेंजर्स क्या होंगे आगे जाके, ठीक है। अगर आप पॉपुलेशन ऐसे ही बढ़ती रहेगी तो आगे जाके क्या हो सकता है, उसका, आ, उसका मतलब नुकसान आपको क्या पहुंचेगा और इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, और हम किन तरीक़ों से जो POPULATION EDUCATION, पॉपुलेशन जो है उसको हम कंट्रोल में ला सकते हैं। तो मेन मकसद यही होता है इसका। POPULATION EDUCATION is an educational process aimed at bringing about a change in the attitude and behavior pattern, patterns of individual which may enable him her to take rational decisions on population issues and implementing them so that it helps him her to achieve better quality of life, not only for himself but also for the family and the nation. तो अब आपको जो भी इसमें से मैंने बहुत सारी डेफिनेशंस रखी हैं, जो भी आपको ज़्यादा अच्छी लगेगी आप कोई डेफिनेशन, एक दो डेफिनेशंस उठा के लिख सकते हो, नोट डाउन कर लीजिएगा। तो इस जो ये वाली डेफिनेशन है ये बताती है कि जो ये POPULATION EDUCATION है इसका मेन मकसद क्या है, ये हमारे जो स्टडीज़ है इसमें क्यों लाया गया है इसको। इसका मकसद ये है कि जो बच्चे हैं उनको अभी वो छोटे हैं, तो अभी से अगर हम उनको अवेयर करेंगे कि पॉपुलेशन क्या है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, इस, इसके रिलेटेड अगर ओवर पॉपुलेशन हो जाएगी तो क्या होगा, तो जब वो बड़े हो जाएँगे जब उनका टाइम आएगा ये चीज़ें, इन चीज़ों के लिए तो वो तब रैशनल डिसीजंस ले पाएँगे, ठीक है? तो वो ऐसा नहीं करेंगे अगर उनको घर वालों ने बोला कि आपको बच्चे चाहिए या कुछ चाहिए तो वो उसके लिए हो जाएँगे तो उनको तब उनकी पहले से ही जब उनको एजुकेशन होगी कि क्या हमें करना है, कैसे क्या हो रहा है हमारी कंट्री में तो वो उसी हिसाब से जो चीज़ें हैं उनको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करेंगे। और जिससे क्या हो जाए कि जो, और अपने घर में भी वो बताएँगे कि अपने घर वालों को अवेयर करेंगे कि POPULATION EDUCATION क्या होती है या पॉपुलेशन कंट्रोल हम कैसे कर सकते हैं, अगर ओवर पॉपुलेशन हो गई तो फिर क्या हो जाएगा। तो ये सारा जब हम उनको पहले से बताते हैं तो वो बाकी लोगों को भी ये बताते हैं धीरे धीरे, जिससे क्या हो जाएगा हमारी जो सोसाइटी है उसमें पॉपुलेशन के रिलेटेड जो है वो सब लोग एजुकेट हो जाएँगे और फिर क्या करेंगे वो अच्छे से इसके रिलेटेड रैशनल डिसीजंस लेंगे, जिसकी वजह से जो लोग हैं वो मतलब खुद जिस जिसको हम एजुकेशन ये दे रहे हैं वो खुद की लाइफ भी अच्छी बना बना लेगा और जो उसकी फैमिली है और नेशन जो है हमारी कंट्री है उसकी उसमें भी वो भी अच्छी तरक्की करेगी अगर पॉपुलेशन कम होगी। POPULATION EDUCATION is the term used internationally to refer to educational programs to assist learners to acquire the knowledge, skills, attitudes and values that will enable them to make informed decisions about population, events and issues which will affect their quality of life and of the society. तो एक और इसके लिए मतलब रिलेटेड जो टर्म है वो हम बोल सकते हैं POPULATION EDUCATION जो है ये एक इंटरनेशनल मतलब पूरी दुनिया में जो ये टर्म है यूज़ की जाती है। इसका मतलब ये किस लिए यूज़ की जाती है? ताकि लोगों को बता सके, जो लर्नर्स है हमारे उनको हम नॉलेज दे सकें, उनको हम स्किल्स दे सकें, उनको हम आइडियाज़ दे सकें, एटीट्यूड्स उनका जो उनका उनकी जो सोच है उसको हम बदलें, उनके जो वैल्यूज़ है उनको हम बदलें, जो उनकी पॉपुलेशन के रिलेटेड जो सोच है उसको हम बताएँ कि क्या आप मतलब ये सही है कि गलत है, तो वो सब उनको सिखाएँ और हम उनको ताकि मतलब जो आगे जब उनका टाइम आएगा ये सब का, मतलब इन चीज़ों में आने का, तो वो तब अच्छे से डिसीजंस ले पाएँगे और दूसरों लोगों को दूसरे लोगों को भी बताएँगे कि ज़्यादा बच्चे या ये सब सही नहीं है आपके लिए, तो जिससे उनकी जो लाइफ है वो भी अच्छी हो जाएगी, बेटर हो जाएगी और जो सोसाइटी है वो भी अच्छे से डेवलप हो जाएगी। It is a strategy to build up a new ethic of responsible behavior in human reproduction and family living. तो हम ये भी बता सकते हैं एक स्ट्रैटेजी है या एक ये एक एथिक है जिसको हम बोल सकते हैं कि जिसमें हम बताते हैं जो हमारा मतलब ह्यूमन रिप्रोडक्शन है या फैमिली लिविंग है उसमें हम एक कुछ चेंजेस ला सकें। जैसे कि बोला जाता है कि छः बच्चे होने चाहिए, पाँच बच्चे होने चाहिए ज़रूरी है, या बेटे होने चाहिए बहुत सारे तो कल को आपको हेल्प करेंगे। तो ये जो चीज़ें हैं ये हमें बदलनी है, हमें ये सब इस इन चीज़ों को बढ़ावा नहीं देना है, क्योंकि इससे अगर हम ये चीज़ें सोचते रहेंगे तो कल को ओवर पॉपुलेशन हो जाएगी, जिसकी वजह से मतलब यहाँ पर हर बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाएँगी, कोई एक प्रॉब्लम नहीं होंगी हो, होगी बल्कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाएँगी। उसके बाद in India its founder is doctor Solange Wayland. तो इंडिया में किसने सबसे पहले ये टर्म लाई? जो डॉक्टर सोलान वेलैंड है उन्होंने।
उसके बाद है हमारे general objectives of population education, यानी इसके कुछ के मेन मकसद क्या हैं। तो सबसे पहले नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग। तो सबसे पहले जो POPULATION EDUCATION है इसका मेन जो ऑब्जेक्टिव है सबसे पहले वो है कि हम जो लर्नर हैं, जो बच्चे हैं, उनको हम पहले से ही एक अपॉर्चुनिटी दें उनको, ताकि वो नॉलेज गेन कर सके, उनको पता चले कि ये POPULATION EDUCATION क्या है, हम इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं और हमें इसको कंट्रोल करने की क्या ज़रूरत है। एक उनके दिमाग में पहले से कॉन्सेप्ट डाल दें तो जिससे वो अच्छे से मतलब एजुकेटेड होंगे इसके रिलेटेड। तो सबसे मेन मकसद इसका यही है कि हम उनके दिमाग में पहले से नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग डाल दें किसके रिलेटेड, POPULATION EDUCATION के रिलेटेड। उसके बाद जो दूसरा पॉइंट है वो है कि इवैल्यूएशन एंड जजमेंट, यानी जो इसका मेन दूसरा मकसद ये है कि जब हम बच्चे को एजुकेशन देंगे किसके रिलेटेड, POPULATION EDUCATION के रिलेटेड या पॉपुलेशन के रिलेटेड जब हम उनको एजुकेट करते हैं तो उनको क्या, जब मतलब जब पूरी चीज़ें हम उनको बताते हैं, उनके सामने रखते हैं, हम उनको बताते हैं देखो अभी क्या क्या हो रहा है हमारी सोसाइटी में, हम इतनी जैसे इंडिया की आपको पता है पॉपुलेशन कितनी ज़्यादा है और जैसे अभी कोरोना वायरस चल रहा है जिसकी वजह से अच्छे से कंट्रोल नहीं हो पा रहा है और अच्छे से वो कोविड भी नहीं जा पा रहा है। तो वैसे ही आप देख लो जो छोटी कंट्रीज़ है जहाँ पे बहुत कम पॉपुलेशन है, आप देखो वो कितने अच्छे से अपनी जो भी कंडीशन है उसको अच्छे से बेटर कर पा रहे हैं और वहाँ पे जो कोविड है अब उसका बिल्कुल भी नामो निशान नहीं है। तो वही है, मतलब ये सारी चीज़ें जब हम बच्चे के सामने रखते हैं, उसको बताते हैं कि देखो अभी क्या हो रहा है, अभी जिन जहाँ पे जिन फैमिलीज़ में बहुत सारे बच्चे हैं उनकी क्या सिचुएशन है और जहाँ पे कम बच्चे हैं उनकी क्या सिचुएशन है, हमारी अगर वो ज़्यादा पॉपुलेशन होती है हमारी कम्युनिटी पे, हमारी सोसाइटी पे या हमारी नेशन या वर्ल्ड पे क्या असर पड़ता है इसका, तो हम पहले से उनको ये चीज़ें जब बताते हैं तो फिर उनको समझ आता है कि हाँ हम क्या क्या इस पर डिसीजंस, मतलब क्या क्या हम इसको उसको ये सारी चीज़ें उनको पता चलती हैं, इनके बारे में उसको एक नॉलेज मिल जाती है और फिर वो बता उसको वो एक सोच उसकी बन जाती है क्या ये सही है कि क्या ये गलत है। उसके बाद है डिसीजन मेकिंग। तो इसका मतलब है कि दूसरा इसका एम है कि तीसरा एम इसका ये है कि जो हम बच्चे को जब एक लर्नर को POPULATION EDUCATION देते हैं तो उसके बाद जब उसको सारी चीज़ें पता चल जाती है, वो इवेल्युएट कर लेता है, जज कर लेता है सारी सिचुएशंस को, बाद में वो कैसे उस पर डिसीजन एक मतलब उसका डिसीजन मेकिंग का क्या उसका सीन रहता है वो भी इसका मकसद है, ठीक है। यानी वो क्या डिसीजंस ले पाता है ताकि उसकी एक अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाए, ताकि वो फिर अच्छे से इसके ऊपर डिसीजंस दे पाए। फिर उसके बाद ये है इसका। उसके बाद है रेस्पॉन्स ऑफ द प्रोग्राम्स। तो यहाँ पे मतलब ये है कि इस ये वाला जो ऑब्जेक्टिव है ये बताता है कि जो लर्नर होगा उसको, जो बच्चा होगा जो पढ़ रहा होगा, तो फिर वो क्या करे जब वो देखेगा अपनी सिचुएशन जहाँ मतलब जो अपनी सोसाइटी में उसकी पॉपुलेशन की सिचुएशंस है, उसकी क्या प्रॉब्लम्स हैं, वो जब वो सारी इवेल्युएट करेगा, कैसे उनको वो रिस्पॉन्स देता है, वो भी इसका मकसद है, ठीक है। तो अगर हम उसको पहले से ही अच्छे से इन्फॉर्म करके रखेंगे, पहले से उसको हम बताएंगे POPULATION EDUCATION ये है, और जब उसको बार बार ये सारी बातें पता चलती जाएंगी तो उसको पहले ही वो माइंड में बन जाएगा कि हाँ ये सही नहीं है, ओवर पॉपुलेशन अच्छा नहीं है। तो जब वो फिर बाकी लोगों तक भी ये चीज़ें पहुंचाता है और फिर जब उसकी बारी आती है वो उसमें खुद भी, खुद पे भी मतलब वो बोलता है कि हाँ मुझे क्या चीज़ें करनी है जिससे मैं पॉपुलेशन को कंट्रोल में रख सकता हूँ या रख सकती हूँ, मतलब ये सारी चीज़ें वो सीखता है। उसके बाद है need and importance of POPULATION EDUCATION, यानी इसकी क्या इम्पोर्टेंस है और क्या ज़रूरत है POPULATION EDUCATION की। तो POPULATION EDUCATION जो है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सबसे पहले जो इसका, इसकी जो नीड है वो ये है कि कंट्रोलिंग ऑफ पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, यानी जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है, जो अचानक से बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन हो जाती है, उसको जब उस, उसके ऊपर रोक लगाना, तो वो इसका मेन मकसद है। यानी जब हमें ग्रोथ को चेक करते रहेंगे, मतलब जो भी पॉपुलेशन हो रही है हमारी सोसाइटी में, ओवर पॉपुलेशन, उस पर चेक रखें, ठीक है। तो हमें पता चले कि क्या कितनी पॉपुलेशन है, कहाँ पे क्या हो रहा है, कितनी ज़्यादा कहाँ कहीं पे कम हो रही है पॉपुलेशन, कहीं पे ज़्यादा हो रही है, उसके बारे में पता चले। तो उसके बाद है मतलब यहाँ पे है कि ये कंट्रोल करता है जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है। आप नेक्स्ट इसके बाद पॉपुलेशन एक्सप्लोजन भी पढ़ोगे तो उसके ऊपर ये कंट्रोल करने में आ, मदद देती है। उसके बाद है इंश्योरिंग क्वालिटी ऑफ लाइफ, ठीक है। तो इसका मतलब है कि देखो जब हमारी कहीं पे ज़्यादा ओवर पॉपुलेशन हो जाती है तो उससे क्या होता है, हमारी जो लाइफ है हम उसको अच्छे से इंजॉय नहीं कर पाते। आप खुद ही देख लीजिएगा, अगर आप बहुत सारे भाई बहन हैं तो जब आपके घर वाले होते हैं तो वो आप सबको अच्छे से इक्वली मतलब नहीं मतलब अगर इक्वली वो ट्रीट भी कर मतलब कर पाते हैं, सारी नीड्स भी आपकी जितनी भी नीड्स हैं उनको फुलफ़िल नहीं कर पाते हैं, ठीक है। मतलब वो बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सब भाई बहनों को अच्छे से पालने में। तो वहीं अगर आपके दो भाई दो भाई भाई या बहन भाई होते हैं तो वो जल्दी से आपके माँ बाप आपको सारी जो भी आपकी प्रॉब्लम्स होती हैं उनको जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं और जो भी आपको चीज़ें चाहिए होती हैं वो आपको जल्दी मिल जाती हैं। तो इसीलिए जो पॉपुलेशन अगर कम होगी तो तो जो हमारी लाइफ है वो भी बेटर होगी। उसके बाद है optimum use of natural resources. जैसे आप देखोगे अगर कहीं पे पॉपुलेशन ज़्यादा होती है, ओवर पॉपुलेशन हो जाती है जिस कंट्री में, वहाँ पे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको भी फिर लोग बहुत बुरे तरीके से यूज़ करते हैं या बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से क्या होते हैं वो धीरे धीरे एक्सप्लॉइट होते जाते हैं वो नेचुरल रिसोर्सेज और वो कम हो जाते हैं। और जहाँ पे फिर उनकी जो लाइफ है उन लोगों की वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है, जिसकी वजह से उनको बाकी फिर कंट्रीज से क्या करना पड़ता है पड़ता है एक्सपोर्ट करनी पड़ती है, इम्पोर्ट करनी पड़ती है चीज़ें। इस वजह से उनको बहुत ज़्यादा जितनी भी चीज़ें हैं वो बहुत महंगी हो जाती हैं। उसके बाद है इकोनॉमिक डेवलपमेंट।
यानी इकोनॉमिक डेवलपमेंट मतलब यहाँ पे जो हमारा जो मतलब इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो भी जो ओवर POPULATION है उसकी वजह से नहीं होता है। जिस भी कंट्री में ओवर POPULATION होती है नहीं होता है। जैसे कि आप हमारी कंट्री इंडिया का ही आप एग्जांपल ले लो, जैसे कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो POPULATION है वो बहुत ज़्यादा है, ओवर पॉपुलेटेड कंट्री है हमारी। तो जिसकी वजह से हम हमारी जो कंट्री है वो बाकी कंट्रीज जितनी भी वर्ल्ड की हैं उनसे बहुत पीछे है, क्योंकि जो भी हम कोई चीज़ प्रोड्यूस करते हैं वो हम उसी टाइम मतलब वो हमें कंज्यूम करनी पड़ती है, क्योंकि इतनी ज़्यादा POPULATION ही है जिसकी वजह से वो चीज़ें कंज्यूम हो जाती हैं जल्दी से। तो जिसकी वजह से हम बाकी जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनके बराबर नहीं पहुंच पा रहे हैं। तो अगर हमें डेवलप होना है, जल्दी से डेवलप होना है, डेवलपमेंट की तरफ बढ़ना है और हमें एक डेवलप्ड कंट्री बनना है वर्ल्ड की, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें POPULATION को कंट्रोल में लाना पड़ेगा। और इसके लिए हमें जो भी नेसेसरी चीज़ें हैं, जो भी चीज़ें हम मेजर्स ले सकते हैं, हमें वो करने पड़ेंगे। तो सबसे पहला जो है वो है कि हमें लोगों को एजुकेट करना है इसके रिलेटेड। उसके बाद है सॉल्विंग फूड प्रॉब्लम्स, यानी इसका मतलब हो गया कि जहाँ पे ओवर POPULATION होती है जिन कंट्रीज़ में, वहाँ पे खाने की भी बहुत कमी होती है, क्योंकि इतने मतलब सब लोगों को फिर खाना भी अच्छे से नहीं मिल पाता। जैसे हमारे इंडिया में कितने लोग होते हैं जिनको मतलब दिन का या रात का खाना ही मिल पाता है या एक टाइम का खाना ही उनको अच्छे से नसीब होता है। तो क्यों ऐसा होता है? क्योंकि हमारी जो कंट्री है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलेटेड है। तो अगर हमें जो ये खाने के रिलेटेड जो अगर ये प्रॉब्लम्स भी हमें सॉल्व करनी है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें लोगों को एजुकेट करना पड़ेगा। किसके रिलेटेड? POPULATION के रिलेटेड। और स्कूल, जब स्कूल में ही होते हैं बच्चे, वहीं से हमें उनको एक आ, उनके माइंड में सीड डाल देना है कि पहले से उनको पता चले कि हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है। उसके बाद है वैल्यू ओरिएंटेशन, मतलब जो POPULATION EDUCATION है वो हमें मदद देती है। क्यों इसकी ज़रूरत है हमें? क्योंकि ये हमारे जो बच्चे होते हैं उनमें जो भी वैल्यूज़ वगैरह है वो हम पहले से ही डाल पाते हैं। हम स्कूल में उनको बताते हैं कि जेंडर इक्वालिटी क्या है, जो मेल और फीमेल में क्या किन चीज़ों पे इनइक्वालिटीज़ होती हैं, क्या फिर कैसे हम उनको ओवरकम कर सकते हैं, वो सारा हम पहले से ही बताते हैं। तो हम बच्चों को जब पहले स्कूल में ये, क्योंकि बहुत मतलब पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों को पहले से ही ये सारी एजुकेशन नहीं देते हैं, तो जिसकी वजह से अगर हम स्कूल में भी ये एजुकेशन नहीं देंगे तो वो जिसकी वजह से उनकी जो सोच है वो बहुत मतलब पीछे रह जाएगी और वो डेवलप नहीं करेंगे। तो इसीलिए हमें क्या करना है, हमें जो POPULATION EDUCATION है वो स्कूल में ही पहले से ही देनी है। और उसके बाद है इस्टेब्लिशिंग इक्वालिटी ऑफ सेक्सेस। हाँ, यहाँ पे उसके बाद है कि जो फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम्स होते हैं जो भी हमारा इसके POPULATION EDUCATION के अंडर आता है, इसमें क्या होता है, हम बताते हैं, इसमें आ, बताते हैं हम जो बच्चे हैं उनको पहले से ही बताते हैं कि दोनों मेल फीमेल दोनों इक्वली इम्पॉर्टेंट होते हैं और दोनों के जो रोल्स होते हैं वो अलग अलग होते हैं, बट दोनों को अपने रोल्स अच्छे से निभाने होते हैं। यानी इसमें बहुत सारे मतलब लोग बोलते हैं कि जो कॉन्ट्रसेप्टिव्स वगैरह जो भी हैं वो सारे फीमेल को यूज़ करने होते हैं या सारे वही उसी की ज़िम्मेदारी होती है सारा, बट।
ये चीज़ जो है ये हमें ख़त्म करनी है, क्योंकि जो मेल्स होते हैं उनका भी फैमिली जो प्लानिंग होती है उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है और हमें बताना है बच्चों को पहले से ही कि क्या रोल है, कैसे करना है, क्या सब होता है। तो जिसकी वजह से वो आगे जाके क्या करेंगे, जो उनको इक्वालिटी एक है, जो जेंडर इनइक्वालिटी हमारी सोसाइटी में अभी भी एग्जिस्ट करती है उसको वो ख़त्म हो जाएगी। और जो भी आगे जाके दोनों मिल के, जो भी मेल फीमेल होंगे, जो दोनों मिल के इस पर काम करेंगे। जब हम पहले ही फीमेल्स को भी और मेल्स को भी, यानी गर्ल्स बॉयज़ को पहले से ही एजुकेशन देंगे, वो आगे जाके उसी हिसाब से फिर प्लानिंग भी करेंगे या फैमिली प्लानिंग जो भी उनको करनी होगी वो उसी हिसाब से करेंगे। उसके बाद है well rounded system of education, यानी इसमें क्या है कि अब पूरी दुनिया में ये माना गया है कि जो पॉपुलेशन डायनेमिक्स या POPULATION EDUCATION है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे बच्चों में पहले से ही लाना, क्योंकि जब अगर हम पहले से ही उनके मतलब दिमाग में सारी बातें डाल देंगे, बोलेंगे POPULATION EDUCATION क्या होती है, क्या मतलब पहले से, क्योंकि उनका फिर जब पहले से उनको ये चीज़ें पता होगी तो उनका जो एटीट्यूड होगा वो बहुत अच्छा होगा इन इनके इन चीज़ों के रिलेटेड या फैमिली लिमिटेशंस के रिलेटेड रिलेटेड, तो अच्छे से वो सोच पाएँगे। और जैसे जब भी उनका फिर इस चीज़ में पार्ट आएगा तो वो उसी हिसाब से फिर डिसीजन भी ले पाएँगे। देन कंट्रोलिंग एनवायरमेंटल डेग्रेडेशन, यानी देखो जब पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होगी तो उतने मतलब नई नई टेक्नोलॉजीज़ भी आती रहेंगी, नई नई चीज़ें बनाते रहेंगे लोग उतनी, जिसकी वजह से आ, ये मतलब एनवायरनमेंट जो हमारा है उसमें पल्यू वो पल्यूट होता रहेगा। डिफॉरेस्टेशन यानी पेड़ों को उतना ज़्यादा काटा जाएगा घर बनाने के लिए, फैक्ट्रीज़ बनाने के लिए, चीज़ें बनाने के लिए, जिसकी वजह और साथ में एनवायरमेंटल क्राइसिस भी बहुत ज़्यादा हो जाएँगी। तो अगर हमें इन सबको कंट्रोल में करना है तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पॉपुलेशन जो हमारी है उसको कंट्रोल करना पड़ेगा। उसके बाद है इरेडिकेशन ऑफ ब्लाइंड फेथ। हाँ, तो इसका मतलब है कि बहुत सारे लोग अभी भी मानते हैं, बहुत सारे रिलीजन्स में मानते हैं कि जितने ज़्यादा बच्चे होंगे उतने आपको फिर आगे जाके जो नेक्स्ट जो भी है उसमें आपको फिर फ़ायदा मिलेगा या खुदा आपसे या भगवान खुश हो जाएगा। तो बहुत सारी जिसकी वजह से जो है पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ती जाती है। तो इस चीज़ को भी हमें ख़त्म करना है। तो इसके लिए क्या है, हमें पहले बच्चों को बताना पड़ेगा कि POPULATION EDUCATION है क्या। अब इसके बाद है हमारा पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। तो the excessive rise or rapid increase in the size of population caused by such factors as sudden decline in death rate and an increase in birth rate. तो ये क्या होता है, इसको हम बोल सकते हैं जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन जो है ये क्या होता है, जब दुनिया में अचानक से जो आ, मरने वाले लोग होते हैं ना, मरने की तादाद लोगों की कम हो जाती है, वहीं जो बर्थ रेट है वो ज़्यादा हो जाती है, यानी लोग मरते कम है और पैदा ज़्यादा हो जाते हैं। तो जिसकी वजह से क्या हो जाएगी, ओवर पॉपुलेशन हो जाएगी। तो उसको हम बोलते हैं, और जो अचानक से और बहुत जल्दी जल्दी होने लगती है तो उसको हम बोलते हैं पॉपुलेशन एक्सप्लोजन।
तो अब है हमारा POPULATION EXPLOSION के कॉजेज़ क्या हैं, किन की वजह से होती है, यानी gap between birth rate and death rate. तो सबसे पहले ये ये यानी जो मैंने बोला POPULATION EXPLOSION में क्या होता है, तो जब बर्थ रेट और डेथ रेट जो है उसमें एक गैप आ जाता है, यानी लोग पैदा ज़्यादा हो जाते हैं और मरते कम हैं या गुजर जाते कम हैं, तो जिसकी वजह से जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो जैसे कि आप देखोगे हमारे इंडिया में मतलब अब बहुत अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज़ भी धीरे धीरे, उतनी भी नहीं बट बहुत अच्छी हो रही हैं धीरे धीरे, जिसकी वजह से क्या हो रहे हैं लोग लोग ज़्यादा कम मतलब बहुत ज़्यादा कम गुजर जाते हैं कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से, या वो बहुत ज़्यादा लाइफ उनकी लंबी हो हो रही है धीरे धीरे। लेकिन वहीं जो बर्थ है उसमें क्या हो रहा है कि बर्थ ज़्यादा बच्चे हो रहे हैं, मतलब बर्थ ज़्यादा हो रही है बच्चों की, या वो मतलब ज़्यादा दुनिया में बच्चे आ रहे हैं, तो जिसकी वजह से जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है हमारी कंट्री की। तो इसकी वजह से भी क्या हो रहा है, POPULATION EXPLOSION हो रहा है। उसके बाद अर्ली मैरिजेस, यानी या इसमें क्या होता है, बहुत सारे मतलब हमारे इंडिया में बहुत जल्दी कुछ मतलब जगहों पे, कुछ गाँवों में, कुछ स्टेट्स में जो बच्चों की या लोगों की जल्दी कम एज में शादी करा दी जाती है। जबकि जैसे कि हमारे इंडिया में लीगल एज फीमेल्स के लिए एटीन रखी गई है, वहीं मेल्स के लिए ट्वेंटी वन रखी गई है। लेकिन इसके बावजूद भी बहुत सारे ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पे बच्चों की एज फिफ्टीन में करा, मतलब बहुत सारे बच्चों की फिफ्टीन, जब वो फिफ्टीन में पहुँचते हैं उनकी शादी, ज़्यादातर लड़कियों की, उनकी शादी करा दी जाती है। और फिफ्टीन से लेके ट्वेंटी सिक्स जब वो पहुँचती है वहाँ तक लगभग सबकी बोला जाता है कि शादी करानी ज़रूरी है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, जो पॉपुलेशन है वो ज़्यादा बढ़ रही है, क्योंकि उसमें ज़्यादा गैप उनको मिलता है, जिसकी वजह से टाइम मिलता है, तो शादी के बाद जल्दी से मतलब वो फिर ज़्यादा उस फेज़ में आ जाते हैं, जिसकी वजह से ज़्यादा बच्चे हो जाते हैं। तो उसकी वजह से भी क्या हो रहा है, POPULATION EXPLOSION हो रहा है। जैसे कि इसकी एक एग्जाम्पल है कि जो हमारे जो अर्ली मैरिजेस हो रहे हैं वो कहाँ पे ज़्यादा पाए जाते हैं, बिहार, राजस्थान, मणिपुर और गोवा वगैरह में बहुत ज़्यादा देखा गया है कि बहुत ज़्यादा जल्दी बच्चों की शादी करा दी जाती है। उसके बाद है जॉइंट फैमिली सिस्टम। तो जॉइंट फैमिली सिस्टम का क्या इसमें में एम है कि इसमें क्या होता है, जो जो जॉइंट फैमिली सिस्टम है इसके कुछ फ़ायदे भी होते हैं, कुछ नुकसान भी हैं। जैसे कि अगर पॉपुलेशन, जो ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन हमारी या ओवर पॉपुलेशन हो रही है, इसमें अगर हम देखा देखते हैं तो इसमें ये है कि ये देखा गया है कि जब जो माँ बाप होते हैं वो बच्चे पैदा कर देते हैं तो उनको पता होता है कि घर में जो दादा दादी वगैरह हैं वो हमारे बच्चे की टेक केयर कर लेंगे, तो हमें उनको ज़्यादा टाइम देने की या उनकी केयर करने की ज़रूरत नहीं है, तो हम बाहर जाके काम कर सकते हैं। तो जिसकी वजह से वो फिर बहुत सारे बच्चे करते हैं, जिसकी वजह से हमारी जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
बाद है जनरल इलिटरेसी, यानी हमारे जो मतलब बहुत ज़्यादा मतलब इंडिया की अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब लोग जो हैं वो आ, मतलब नहीं लिटरेट है मतलब आ, उतनी आ, उन्होंने मतलब पढ़े लिखे नहीं हैं ज़्यादातर, बहुत कम लोग हैं जो पढ़े लिखे हैं। तो जिसकी वजह से क्या होते हैं वो जो ये सुपरस्टिशंस स्टिशियस बिलीफ्स वगैरह हैं या सुपरस्टिशंस वगैरह उनमें बिलीव करते हैं और बोलते हैं कि मतलब जो भी ये जो बच्चे हैं वो खुदा की तरफ से एक तोहफ़ा है और जितने ज़्यादा हमारे पास होंगे तो उतना मतलब हमें आ, हम खुदा हमसे खुश हो जाएगा या भगवान हमसे खुश हो जाएगा। तो जिसकी वजह से वो बोलते हैं कि बच्चे और और करो, तो जिसकी वजह से हमारी जो POPULATION है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो उसके बाद है प्रेफरेंसेस फॉर सन, यानी जो मतलब हमारा इंडिया है यहाँ पे मतलब जो बेटे हैं उनको बहुत ज़्यादा बोला जाता है कि हर एक फैमिली में एक बेटा या दो बेटे होने ही चाहिए, इसके बगैर नहीं चलेगा। क्योंकि जो ये माना जाता है हमारे इंडिया में ज़्यादा कि अगर फैमिली का नाम आगे लेना है तो उसके लिए क्या करना है, एक मतलब बेटा होना चाहिए या फादर की जो जगह कल को बैठेगा वो बेटा होना चाहिए हमारे घर पे। तो जैसे कि हिंदूज़ में ज़्यादातर क्या होता है, माना जाता है कि जो जब वो गुज़र जाएंगे, जो उनकी लास्ट राइट फिर होगी वो जो की जाएगी वो उनका बेटा ही परफॉर्म करेगा, बेटी नहीं कर सकती है। जिसकी वजह से क्या होगी उनको अगर वो अगर बेटा नहीं करेगा तो उसकी वजह अगर फिर क्या हो जाएगा, उनको मुक्ति नहीं मिलेगी, यानी उनको सैल्वेशन नहीं मिलेगी। जिसकी वजह वजह से क्या होगा कि फिर वो स्वर्ग में भी नहीं जाएंगे, यानी जन्नत या हेवन जो है उसमें भी नहीं जाएंगे। तो ऐसा माना जाता है। तो इसीलिए बोलते हैं कि जो सन्स है हमारे यहाँ होने चाहिए, इसीलिए फिर वो ज़्यादा ज़्यादा इसकी तरफ जाते हैं, जिसकी वजह से हमारी जो POPULATION है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। Then lack of women education, यानी वुमेंस जो है हमारे मतलब सोसाइटी में वुमेंस के EDUCATION को उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती है, इसीलिए वो ज़्यादातर इन मतलब अप इन चीज़ों में अपना एक जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो भी नहीं रख पाती हैं। जिसकी वजह से क्या होता है, जो उनको घर वाले बोलते हैं वो वो करती जाती हैं। तो जिसकी वजह से जो क्या होता है, जो हमारी जो POPULATION है वो बढ़ती जाती है। तो जो कि क्योंकि वो उनको मतलब नहीं पता होता है कि अगर वो नहीं भी चाहती हैं ये सब करना, नहीं भी चाहती हैं ज़्यादा बच्चे, फिर भी उनको जो फैमिली है वो उनको बताती है कि नहीं करना है, हमारा ये फैमिली का ये सब है तो करना पड़ेगा, तो वो कर दी जाती हैं। Then lacks lack of means of entertainment, यानी मतलब हमारी जो यहाँ है मतलब कुछ ज़्यादातर बहुत जो लोग होते हैं वो आ, ऐसे ही बैठे होते हैं, उनके पास कोई काम करने को नहीं होता है, फिर क्या करते हैं वो इन्हीं चीज़ों में चले जाते हैं, जिसकी वजह से क्या हो जाती है, हमारी POPULATION जो है वो बढ़ जाती है।
Then universality of marriage, यानी हमारे यहाँ ये माना जाता है कि कभी ना कभी कि हर एक को मैरिज करना ही पड़ेगा, उसके बगैर नहीं चलेगा। यानी अगर आपके घर पे बहन होगी या भाई होगा, एक एज पे वो पहुँच जाते फिर आपकी सोसाइटी वाले मतलब अपने आपके रिश्तेदार जो है हमारी सोसाइटी वाले, वो हमारे पीछे ही पड़ जाते हैं कि इनकी शादी करा दो, ये क्या कर रहे हैं घर पे ऐसे ही। तो ये एक सोच है जिसकी वजह से क्या हो जाता है, फिर लोगों को ना चाहते हुए भी शादी करनी ही पड़ती है और फिर उनको इस, इन चीज़ों में आना पड़ता है रिप्रोडक्शन वगैरह में, जिसकी वजह से जो POPULATION है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। Then widow रीमैरिजेस, तो जो इसमें क्या होता है, जो जो लोग जिनकी मतलब जो औरतें होती हैं जिनके जो हस्बैंड होते हैं वो गुजर जाते हैं, तो फिर बहुत लोग उनको बोलते हैं कि वापस से शादी कर लो। जब वो वापस से शादी करते हैं तो फिर उनको वापस से वो सब करना पड़ता है, उन सबसे डील करना पड़ता है, जिसकी वजह से जो हमारी POPULATION है वो बहुत बढ़ जाती है। Then है lack of adequate knowledge and family planning, यानी हमारे यहाँ बहुत सारे लोगों को इसकी नॉलेज नहीं है, यानी फैमिली प्लानिंग कैसे हम करेंगे, क्या करना है, हमें आगे का सोचना है, वो सब हम नहीं देखते हैं। तो जिसकी वजह से क्या होता है, हमारी जो POPULATION है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। अगर पहले से ही जो हमारे पेरेंट्स होंगे या जो भी हमारे लोग हैं अराउंड, वो पहले से उनको नॉलेज होगी कि कल को इसके क्या इम्पैक्ट्स वगैरह होंगे जो कर रहे हैं, तो फिर वो नहीं करेंगे, जिसकी वजह से सबकी जो लाइफ है वो भी अच्छी रहेगी और POPULATION भी कम हो जाएगी। उसके बाद है हमारे कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ POPULATION एक्सप्लोजन, यानी POPULATION एक्सप्लोजन के क्या नतीजे निकलते हैं। फिर सबसे पहले शॉर्टेज ऑफ फूड, यानी जब POPULATION एक्सप्लोजन हो जाएगी ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, हमारे खाने में भी कमी हो जाएगी, यानी जितना हम प्रोड्यूस करते हैं उतना ही वो लोग सारे कंज्यूम कर लेंगे, तो वहाँ पे मतलब बहुत सारे लोगों को फिर उतना मिलेगा भी नहीं। हो सकता है हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज है वो उतना हमें नहीं दे पाते होंगे, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको अच्छे से दो टाइम का खाना भी नहीं मिल पाएगा। और अगर हम देखेंगे हमारी जो इंडिया में क्या है, टू थर्ड जो है, जो POPULATION है उसकी जो हाफ है वो क्या करती है, वो मतलब एग्रीकल्चर के साथ का मतलब रिलेटेड है, किसान वगैरह हैं। बट फिर भी क्या होता है कि अच्छे से हर एक जो हमारी कंट्री है उसके कोने में मतलब खाना नहीं पहुँच पाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, मतलब अगर चार लोग हैं उसमें से एक जो बंदा होगा उसको माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम होगी, यानी वो अच्छे से उसको खाना नहीं मिलता है, जिसकी वजह से वो अच्छे से ग्रो नहीं कर पाता है, उसको अलग अलग प्रॉब्लम्स होती हैं। और हर जो चार हैं उसमें से जो दो लोग हैं उसमें क्या होता है, उनको दिन का जो खाना है वो भी जितनी उसकी रिक्वायरमेंट है वो उसको नहीं मिल पाती है, इसी वजह से जो है वो मतलब बहुत उनको फिर प्रॉब्लम्स भी फेस करनी पड़ती है। उसके बाद है इंक्रीज़ इन पॉवर्टी, तो जो ये मतलब ये बात मतलब यहाँ पे है कि जो गुर्बत जो होगी, गरीबी होगी, जितनी POPULATION ज़्यादा होगी उतनी गरीबी भी होगी। तो जैसे कि ये बोला जाता है कि जो पॉवर्टी और POPULATION है वो एक साथ जाती हैं, जैसे कि गरीबी और POPULATION, अगर गरीबी POPULATION बहुत ज़्यादा होगी तो गरीबी भी बहुत ज़्यादा होगी, अगर POPULATION कम होगी तो गरीबी कम होगी। तो तो इसीलिए ये आ, कहा जाता है कि जो पॉवर्टी है ये दोनों मतलब है। कॉज भी आ, इसी का है मतलब पॉपुलेशन ग्रोथ ऑफ़ मतलब ग्रोथ ऑफ़ पॉपुलेशन का रैपिड ग्रोथ ऑफ़ पॉपुलेशन का कॉज भी है और रिज़ल्ट भी है इसका, यानी इसी की वजह से होता भी है और फिर इसकी वजह से क्या जब ग्रोथ ऑफ़ पॉपुलेशन ज़्यादा हो जाती है तो फिर पॉवर्टी भी हो जाती है। तो इसीलिए ये देखा गया है कि जो हमारी कंट्री में है मतलब इसी की जो पॉवर्टी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से क्या हो रही है, रैपिड ग्रोथ ऑफ़ पॉपुलेशन हो रही है। तो इसीलिए क्या करनी पड़ेगी हमें, या तो गरीबी ख़त्म करनी पड़ेगी तो पॉपुलेशन कंट्रोल में आ जाएगी, या हमें कंट्रोल में क्या लाना है पॉपुलेशन को, और हमारी जो गरीबी है वो कम हो जाएगी। और ये देखा गया है कि जो हमारी कंट्री है, यहाँ पे थर्टी फाइव जो परसेंट लोग हैं, वो क्या है, बिलो पॉवर्टी लाइन है, यानी उनको गरीबी की जो लाइन है ना मतलब एक रखी गई है कि इस लाइन से जो कम होंगे वो बहुत ज़्यादा गरीब हैं। तो जो थर्टी फाइव परसेंट लोग हैं वो बहुत ज़्यादा गरीब है हमारी कंट्री में, जिसकी वजह से उनको अच्छे से खाना नहीं मिल पाता है, अच्छे से उनको कपड़े पहनने को नहीं मिलते हैं, और उनको अच्छे से उनके पास घर नहीं है रहने के लिए, तो जिसकी वजह से क्या हो रहा है वो मतलब बहुत पीछे जा रहे हैं। तो हमारी कंट्री में और ज़्यादा ये हो रही है, पॉवर्टी हो रही है। देन है श्रिंकिंग ऑफ एग्रीकल्चरल लैंड, यानी जो हमारी एग्रीकल्चर में लैंड वगैरह ये जहाँ वगैरह है, जहाँ पे हम प्लांट प्लांट्स वगैरह लगा सकते हैं, जो भी हमें लगाना है वो वो कम होती जा रही है। क्यों होती जा रही है? क्योंकि जितनी पॉपुलेशन बढ़ती जाएगी उतनी लोगों को उतने लोगों को फिर घर भी चाहिए रहने के लिए। तो अगर घर रहने के लिए चाहिए तो उसके लिए ज़मीन चाहिए, अगर ज़मीन चाहिए तो फिर आप जिस ज़मीन पे कुछ चीज़ें उगाते हो, जो चीज़ें आप नेचुरल रिसोर्सेज वगैरह लगा हैं आपको, वो आपको उसके लिए कंज्यूम करनी पड़ेगी, जिसकी वजह से क्या हो जाएगी, हमारी जो ज़मीन है वो कम होती जाएगी। और साथ साथ में हमारे जो माहौल है, हमारे जो एनवायरनमेंट है, उस पर भी असर पड़ेगा। इंक्रीज़ इन अनएम्प्लॉयमेंट, यानी जो हमारी बेरोज़गारी है उसमें भी वो भी बढ़ जाएगी, यानी जितने ज़्यादा लोग होंगे उतनी फिर कम उनको जॉब्स भी मिलेंगी, क्योंकि कंट्री बहुत मतलब जो हमारी इंडिया है अभी मतलब वो डेवलप्ड कंट्री नहीं है, वो सबको एम्प्लॉयमेंट नहीं दे सकती है ना, तो अभी वो एक डेवलपिंग कंट्री ही है, इसी जिसकी वजह से उसके पास जो जॉब्स हैं वो लिमिटेड है, वो सबको जॉब नहीं दे सकती है। वहीं आप देखो साथ में फिर जो हमारी जो ये पॉपुलेशन है वो बढ़ रही है, तो जिसकी वजह से कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो लास्ट में फिर जो जॉब्स हैं वो कुछ लोगों को ही मिल पा रही हैं, जिसकी वजह से जो हमारी अनएम्प्लॉयमेंट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। और आप देखोगे हमारे जो इंडिया में बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने बैचलर्स और मास्टर्स की डिग्री कंप्लीट भी कर ली है, लेकिन फिर भी वो घर पे बैठे हैं, उनके पास कुछ भी करने को नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारी कंट्री जो है वहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, कंपटीशन भी इसी के लिए बहुत ज़्यादा है, तो सबको जॉब नहीं मिल पाती है। देन इंक्रीज इन इलिटरेसी, तो यानी जो पढ़ाई सबको नहीं मिल पाती है, जब पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हो जाता है बहुत ज़्यादा तो सब मतलब पढ़ाई नहीं आ, आ, सब कर पाते हैं। वहीं आप देखो हमारी कंट्री में बहुत सारे जो लोग हैं जहाँ पे सबको अभी जो पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। आप रास्ते में जब चलते हैं होंगे, आप देखते होंगे बहुत सारे लोग हैं वो स्कूल नहीं जाते हैं, वो उनके पेरेंट्स उनसे कुछ और काम कराते हैं। क्यों कराते हैं? क्योंकि उनके जो पेरेंट्स हैं वो उनके मतलब इतना उनके पास पैसा नहीं है कि वो अपने बच्चों को किसी स्कूल में भेजे। अगर किसी गवर्नमेंट स्कूल में भी भेजते हैं वो वहाँ पे भी उनको कुछ ना कुछ देना ही पड़ता है। तो इसीलिए वो बोलते हैं कि वहाँ कुछ देने से अच्छा है कि हम स्कूल ना ही भेजें बच्चे को, तो वो कोई काम ही कर ले। तो जिसकी वजह से क्या हो रही है, जो इलिटरेसी है, जो ये पढ़ाई है, वो सब लोगों को नहीं मिल पाती है, जिसकी वजह से वो अनपढ़ ही रह पा रह जाते हैं। तो अगर आ, उनको एजुकेशन नहीं मिलेगी तो क्या हो जाएगा, वो आ, फिर अनएम्प्लॉयमेंट भी नहीं आ, मतलब उसमें अनएम्प्लॉयमेंट में चलें चले जाएँगे, तो एम्प्लॉयमेंट भी उनको नहीं मिलेगी, कहीं पे काम भी नहीं मिलेगा। आप देखो आज कितने मतलब सारे कितने मतलब बोला जाता है कि टेंथ या ट्वेल्थ आप अगर पास भी कर लेते हो फिर भी आपको जॉब नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो आपको पढ़ाई करनी है, जितना हो सकता है आपको बड़ी बड़ी डिग्रीज़ पे जाना है, आपको उनको कंप्लीट करना है। तो अगर आपको बेसिक आपको एजुकेशन नहीं मिलती है तो आप क्या मतलब करोगे आगे जाके? तो ना ही आप अपने आप को सपोर्ट कर पाओ, लीड कर पाओगे आगे, ना ही आप अपनी फैमिली को ही सपोर्ट कर पाओगे। देन है एनवायरमेंटल पोल्यूशन, यानी जितनी हमारी यहाँ POPULATION ज़्यादा होती जाएगी उतने ही मतलब जो नेचुरल रिसोर्सेज है उनको एक्सप्लॉइट किया जाएगा, उनको बुरे तरीके से यूज़ किया जाएगा, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, एनवायरनमेंट में पोल्यूशन हो जाएगा। उतनी ज़्यादा गाड़ियाँ लोग यूज़ करेंगे, घर बनाएँगे, तो जिसकी वजह उस उन सब के लिए क्या चाहिए हमारा, हमें नेचुरल रिसोर्सेज चाहिए। गाड़ियों से जो जो धुआँ निकलेगा उससे हमारा माहौल ख़राब हो जाएगा, तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, एनवायरमेंटल पोल्यूशन हो जाएगा। Then effect on health facilities, यहाँ पे सॉरी हेल्थ है यहाँ पे, ठीक है। तो जितनी ज़्यादा POPULATION होगी उतनी हमारी जो हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं वो कम होती जाएँगी। तो जिसकी वजह से अगर हमारी ओवर POPULATION होगी उसका बहुत बुरा जो ये है असर पड़ेगा किस पे, हेल्थ फैसिलिटीज़ पे। जिस जितनी भी आप देखना वर्ल्ड की बड़ी बड़ी कंट्रीज़ है वहाँ पे जो हेल्थ बहुत जहाँ पे POPULATION है वहाँ पे हेल्थ फैसिलिटीज़ उतनी अच्छी नहीं मिल पाती हैं लोगों को, क्योंकि वो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं हेल्थ, जो बेटर हेल्थ फैसिलिटीज़ अपने जो लोगों को दे सके कम पैसों में। तो ये इसका यहाँ पे है। देन है ओवर क्राउडिंग। तो ओवर क्राउडिंग मतलब बहुत ज़्यादा POPULATION जब होगी तो बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडिंग समझो आप इधर, मतलब बहुत ज़्यादा शोर शराबा होगा आपके इर्द गिर्द, बहुत सारे लोग होंगे। तो अगर आप जैसे देखो बसेस में कभी आप चढ़ते हो, कितने लोग एक साथ चढ़ जाते हैं बसेस में, ओवरलोड हो जाता है ना, उसी को ओवर क्राउडेड हो गया, ओवरलोड जब हो जाती है बसेस या जहाँ पे भी आप जाते हो, कहीं पे भी आप बैठते हो, वहाँ पे आप देखते हो बहुत सारे लोग हैं।
तो अगर आप गाड़ी में चढ़ते हो, रेलवेज़ में जाते हो, मतलब रेलवे स्टेशन पे जाते हो, वहाँ आप देखते हो बहुत सारे लोग होते हैं, ओवर क्राउड में ओवरलोडेड होती हैं वो सारी चीज़ें। तो ये भी किसकी वजह से हो जाता है? पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की वजह से। उसके बाद है कंट्रोल ऑफ पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। अब हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं पॉपुलेशन एक्सप्लोजन को? सबसे पहले हमें फैमिली प्लानिंग मेजर्स करने पड़ेंगे, यानी बच्चों को पहले से ही बताना पड़ेगा कि आपको कैसे फैमिली जो है आपको उसकी प्लानिंग करनी है। तो जैसे कि एक मोटो चल रहा है बहुत इंपॉर्टेंट फैमिली प्लानिंग का कि child by choice not by chance और child by desire not by accident. यानी अगर आपको बच्चा चाहिए, आपको कोई ये नहीं है कि चांस मिला तो आपने कर दिया, आपको अगर चाहिए बच्चा तब भी बच्चा होना चाहिए, इस दुनिया में आना चाहिए, या बच्चा अगर आपकी ख्वाहिश है आपको बच्चा चाहिए तब भी आपको करना ऐसा मतलब ये उठाना पड़ेगा कदम, नहीं तो ऐसे ही नहीं कि अचानक से हो जाएगा। तो जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, खुद की आप लाइफ भी आपकी अगर ज़्यादा बच्चे होंगे तो अच्छे से नहीं स्पेंड कर पाओगे, वहीं बच्चा भी अच्छे से अपनी जो भी उसकी नीड्स हैं वो उसको नहीं, उसकी वो नीड्स भी पूरी नहीं हो पाई हो पाएंगी। तो इसीलिए हमें पहले से ही बच्चों में मतलब जो भी एक एज लिमिट उनकी हो जाएगी तो उनको पहले से ही बताना है कि जो फैमिली, जैसे अब अभी ट्वेल्थ में आपको पता होगा कि क्या होता है, तो आपको फैमिली प्लानिंग मेजर्स अगर आपको अभी से ही बताए जाएंगे तो कल को जब आपका टाइम आएगा तो आपको भी पता होगा कि ये चीज़ें हैं, ये हम कर सकते हैं। जैसे बर्थ कंट्रोल मेथड्स आपको बताई जाएंगी, फैमिली प्लानिंग कंट्रोल में ये बताया जाता है और बाकी जो भी फैमिली प्लानिंग मेथड्स हैं वो बताई जाती हैं। तो जब भी ये चीज़ें होती है आपको अगर पहले से इनके बारे में पता होगा तो आप वैसे ही डिसीजंस भी लोगे। Providing education facility to the people, तो यानी हमें क्या कर सकते हैं, मतलब बहुत सारे जो इलिटरेसी यानी जब अनपढ़ जो लोग होते हैं, मतलब जहाँ पे जो बेचारे पढ़ नहीं पाते हैं, जिनको एजुकेशन नहीं मिलती है, वो उनको नहीं पता होता है क्या सही है क्या गलत है। तो वहीं पे जहाँ पे पढ़ाई ज़्यादा नहीं मिलती है लोगों को, वहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो अगर हम जितनी पॉपुलेशन जहाँ दूर दूर जहाँ जहाँ हम पहुँचा सकते हैं, अगर हम एजुकेशन पहुँचाएंगे तो ये मतलब इसमें सबसे पहला मतलब जो एजुकेशन ही हम लोगों को सबसे पहले दे सकते हैं ना। तो अगर हम एजुकेशन ही लोगों को देंगे सबसे पहले तो बहुत हद तक जो बर्थ रेट है वो बहुत कम हो जाएगी। उसके बाद है improving the status of women. हाँ, तो हमें जो हमारी औरतें हैं उनका हमें क्या करना पड़ेगा, जो स्टेटस है वो हमारी सोसाइटी में बढ़ाना पड़ेगा। यानी ये नहीं कि अगर घर वालों को चाहिए बच्चा तो वो बोलेंगे उसको करने के लिए वो कुछ भी करेगी, नहीं, अगर उसको चाहिए तब जिस जो उसको उसका भी एक ये होना चाहिए, मतलब जो उसको बोलना है, जो वो बोलना चाहती है वो सारा वो बोल पाए, उसका भी एक स्टेटस होना चाहिए। ये नहीं है कि औरत एक मशीन की तरह आप उसको करोगे, ट्रीट करोगे, नहीं, वो एक इंसान है, वो अपना बोल सकती है, उसको अपना पता है उसको क्या करना है कैसे करना है, उसका एक उसको इम्पोर्टेंस देनी है उसके भी बात को।
और साथ में आप देखोगे जो वेस्ट में जो कंट्रीज़ है बड़ी बड़ी वेस्टर्न कंट्रीज़ है, वहाँ पे आप देखोगे वुमेंस जो हैं वो बाहर बहुत ज़्यादा काम करती हैं, वो घर पे ज़्यादा नहीं रहती हैं। जिसकी वजह से क्या होता है जब वो बाहर के काम वाम करती हैं, वो अलग अलग अपने ड्रीम्स को फुलफ़िल करती हैं तो बर्थ रेट भी उतना ही कम होता है और आगे जाके वो वैसी प्लानिंग भी कर पाते हैं। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमारी जो ये हैं, जो फीमेल्स हैं, उनको पहले से ही अच्छे से एजुकेट करना है और जो भी वो करना चाहती हैं, उनको करने देना है। इसीलिए जब वो फिर काम भी करेंगी, बाहर जाएँगी तो उनको भी पता चलेगा कि हाँ अगर हम छोटी फैमिली रखेंगे तो हम अपनी जो हमारी एम्स वगैरह हैं वो भी फुलफ़िल कर पाएँगे। तो इसीलिए क्या करना है हमें जो वुमेन का स्टे स्टेटस है हमारी सोसाइटी में हमें बढ़ाना पड़ेगा, जो भी वो करना चाहती हैं उनको हमें करने देना पड़ेगा जो सही है। देन है लेट मैरिज तो हमें लेट मैरिज जो है उसको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा। ये नहीं है कि हमें छोटी जो उम्र है उसी में बच्चों की मतलब जो लड़कियाँ हैं, लड़के हैं, उनकी शादी करा देनी है तो हमें एक जो एज है वो लेट करनी पड़ेगी, जहाँ पे मतलब जो चाइल्ड बेयरिंग जो प्रोसेस है वो कम हो जाएगा तो जिसकी वजह से फिर बच्चे होंगे वो भी कम हो जाएँगे। देन पब्लिसिटी जितना हो सकता है हमें ये जो फैमिली प्लानिंग जो चीज़ें ये हमें दूर दूर तक पहुंचानी है, जो गाँव, ज़्यादा गाँव जो एरियाज़ है, गाँव के एरियाज़ वहाँ पे पहुंचानी है। और रेडियो, हम ये रेडियोज़ के थ्रू कर सकते हैं, टेलीविज़न के थ्रू कर सकते हैं, न्यूज़पेपर्स के थ्रू कर सकते हैं और हम लोगों को बता सकते हैं कि आप कैसे इसके क्या हार्मफुल इफ़ेक्ट्स हैं और जब बहुत ज़्यादा फैमिली हो जाएगी उसके क्या हार्मफुल इफ़ेक्ट्स हैं और अगर छोटी फैमिली होगी तो वो कैसे एक अच्छे, अच्छी फैमिली, हैप्पी फैमिली हो सकती है। Then provision of incentives, basic schemes. तो अगर हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे कि गवर्नमेंट ये कर सकती है कि अगर वो बोलेगी कि अगर दो बच्चे हैं, जैसे चाइना भी करती है अलग अलग टाइम पे अलग अलग पॉलिसीज़ बच्चों के रिलेटेड, तो इंडिया भी वैसे ही कर सकती है। वो बताएगी कि अगर आप इतने बच्चे रखते हो तो हम आपके इतने बच्चों को फ्री एजुकेशन देंगे, हम उनको कहीं पे फ्री एडमिशन देंगे, टेक्निकल कोर्सेज देंगे, स्कॉलरशिप देंगे। तो जिसकी वजह से क्या हो जाएँगे, लोगों का भी दिमाग हो जाएगा कि हाँ अगर हमारे बच्चे कम होंगे तो हमें ये सारी चीज़ें मिलेंगी, तो जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली फिर पॉपुलेशन भी कम होती जाएगी। Then providing enough recreation facilities. तो यहाँ पे कि हमें मतलब जो हमारी कंट्री है इसमें अलग अलग जो रिक्रिएशनल फैसिलिटीज़ वगैरह हैं, जैसे कि गेम्स हो गई या कोई भी अलग अलग जो भी मतलब लोगों को अच्छा लगता है करना, वो सारी अगर हम करेंगे, फैसिलिटीज़ हमारे अराउंड रखेंगे तो लोग क्या करेंगे, लोग उनमें बिज़ी रहेंगे, जिसकी वजह से उनको इस ये चीज़ें जो एक चीज़ उनको मतलब मिलती है उसके लिए वो उसमें नहीं जाएँगे, तो वो क्या करेंगे, उन्हीं फैसिलिटीज़ में रहेंगे, तो जिसकी वजह से जो हमारी POPULATION है वो भी कम होगी। उसके बाद है एडॉप्शन, यानी एडॉप्शन हम एक कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं हमारे कंट्री में कि जिनको को मतलब जिनके जो पेरेंट्स हैं वो गुजर जाते हैं, तो उनको अगर हम एडॉप्ट करेंगे तो हमें फिर बच्चों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और तो उससे भी क्या हो जाएगी, जो POPULATION उनको जो वो बच्चे हैं उनको भी माँ बाप मिल जाएँगे और इनको भी बच्चे मिल जाएँगे जिनको जो ये बच्चे लोग करेंगे।
तो जिसकी वजह से जो POPULATION होगी वो कंट्रोल में आ जाएगी। Then change in social outlook, तो हमें जो एक लोगों का नज़रिया है कि जो आ, बच्चे हैं वो ज़्यादा होने चाहिए या ये अच्छा होता है या बेटे ज़रूरी हैं फैमिली चलाने के लिए आगे, ये हमें चेंज करना है। जब तक हम ये चेंज नहीं करेंगे तो कुछ भी नहीं हो सकता है। तो ये अगर हमें चेंज करना है, इसके लिए हमें लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेट करना है। अब हम देखेंगे role of media for population awareness. तो अगर हमें POPULATION के रिलेटेड अवेयर करना है लोगों का, लोगों को, तो उसमें मीडिया का हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका क्या रोल है। मीनिंग ऑफ मास मीडिया, सबसे पहले मास मीडिया क्या होता है। Mass media basically are the means और instruments of communication that reach to large number of people. तो हम एक बोल सकते हैं कि एक कम्युनिकेशन लोगों के साथ बहुत, जब हमें एक एक साथ ही बहुत सारे लोगों के साथ बातचीत करनी होगी तो हम इसी के थ्रू कर सकते हैं। कुछ इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिन जिनके थ्रू हम बहुत सारे लोगों तक अपनी बात पहुंचा सकते हैं। तो जो ये मीडिया है इसमें हमारा न्यूज़पेपर भी आएगा, मैगज़ीन्स होंगी, बुक्स होंगी या रेडियो, टीवी, सिनेमा वगैरह सारा आ जाएगा। और जो अभी का नया मीडिया इसमें आपका इंटरनेट हो गया, ईमेल हो गया, फ़ोन, मोबाइल फ़ोन्स वगैरह सारे हैं और ये बहुत ज़्यादा लोग यूज़ भी कर रहे हैं, तो ये भी आपका मास मीडिया में आ जाता है। Then importance of mass media, mass media की क्या इंपॉर्टेंस है। It is very useful in spreading literacy and social education. तो ये बहुत ज़्यादा मतलब लोगों को अगर हमें लिटरेसी को स्प्रेड करना है, बहुत सारे लोगों को लिटरेट करना है, उनको एजुकेशन देनी है, तो उसके लिए हमें बहुत बेनिफिट करता है। Mass media provide very useful information on almost all matters of significance in life. तो जो मास मीडिया है वो जितनी भी हमारी लाइफ में जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, आप कोई भी चीज़ आज इंटरनेट पर सर्च कर लो, जो भी आपको ज़रूरत है, कोई चीज़ आपको पता करनी है वो आपको मिल जाएगी। अगर आपको कोई नया टॉपिक पढ़ना है वो नहीं आपको किसी बुक में मिल रहा है, आपको लाइब्रेरी जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको घर बैठे बैठे सारा सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। It sends information information to remote places and help in distance learning. तो ये जो बहुत दूर फर फ्लंग एरियाज़ जो हैं, रिमोट एरियाज़ वगैरह हैं, वहाँ तक जो है इंफॉर्मेशन पहुँचाने में भी हेल्प करते हैं, जिसकी और जो डिस्टेंस लर्निंग होती है हमारी उसमें भी हमें मदद देते हैं। मास मीडिया कैन यानी हमें स्कूल आके पढ़ने की कोई एजुकेशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर हमारे पास मास मीडिया हम यूज़ करते हैं, हमारे पास ये सारा है, फ़ोन्स हैं या न्यूज़पेपर है, हम घर बैठे बैठे भी एजुकेशन ले सकते हैं। Mass media can bring entire world into the classroom. जो मास मीडिया है वो हमारा हमारी पूरी दुनिया की जो इन्फॉर्मेशन है उसको जो भी है वो सारा हमारे एक क्लासरूम में हमें दे सकता है। It provides information very speed speedily और ये जल्दी से हमें जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए होती है वो हमें जल्दी से मिल जाती है। Mass media appeal to various senses and this is helpful in developing motivation. और जो मास मीडिया है वो हमारी जितनी भी सेंसेस है उनको अलग अलग तरीके से ये करता है, अपील करता है, जिसकी वजह से जो हमारी मोटिवेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अब मीन्स ऑफ मास मीडिया क्या है, जैसे कि रेडियो, टीवी, न्यूज़पेपर और ऑडियो विजुअल एड्स वगैरह ये इसमें आते हैं। अब है सबसे पहले radio, most exciting means of communication. तो जैसे कि आपको पता है रेडियो क्या होता है, तो ये सबसे जो एक्साइटिंग मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन और जो पहले भी आया था, तो जो बहुत ज़्यादा लोग यूज़ भी करते हैं, तो वो इसी को बोला जाता है। जो most exciting means of communication क्या है हमारा radio. Though originally devised for entertainment purpose, it is now being widely used for education. तो इसका मेन मकसद क्या था, लोगों को एंटरटेन करना। अगर वो बैठे होते थे तो वो न्यूज़ सुन लेते, गाने सुन लेते, उसके लिए। लेकिन आजकल क्या यूज़ किया जाता है, एजुकेशन हासिल करने के लिए भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। Radio besides being a mass media of communication can also play a major role in imparting instructions to the school children. तो अगर हम इसको बोलेंगे एक मास मीडिया है ऑफ कम्युनिकेशन है, उसके साथ साथ अगर हमें अपने स्कूल में बच्चों को भी कुछ इंस्ट्रक्शंस देने हैं, कुछ भी बातें उनको बतानी है, उसमें भी हम अगर रेडियो का यूज़ करेंगे तो हम कर सकते हैं। जैसे कि आज, जैसे कि आपको पता है कोविड नाइन्टीन चल रहा है, तो बहुत सारे ऐसे जो लो मतलब हमारे टीचर्स होंगे या हमारे जो स्टेट के स्टेट मतलब स्टेट का जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसने क्या किया है, बहुत सारे ऐसे जो टीचर्स हैं उनको अपॉइंट किया है और वो क्या करते हैं, रेडियो के थ्रू बच्चों को पढ़ाते हैं। Radio broadcasting is still the most important medium of mass media in the majority of Asian countries. तो जो रेडियो के थ्रू जो भी प्रोग्राम्स वगैरह होते हैं बहुत सारी कंट्रीज़ में, ये एशियन कंट्रीज़ में ज़्यादा अभी भी मेजॉरिटी में इसी के थ्रू होते हैं। जो भी इम्पोर्टेंट उनको ब्रॉडकास्टिंग के रिलेटेड जो भी न्यूज़ वगैरह जो भी कुछ चाहिए होगा वो इसी में होता है। While the reach of television is gradually expanding, radio con- continues to be at the forefront in disseminating agricultural population control and rural audience. Bro- uh, broadcasters should be sensitive to the diverse needs of different segments of rural population. तो अब क्या है, मतलब जो टेलीविज़न है धीरे धीरे वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, आगे बहुत लोग ले रहे हैं, मतलब उसको पसंद करते हैं। लेकिन अब अगर आप देखोगे बहुत सारे ऐसे रूरल एरियाज़ है, गाँव के एरियाज़ है जहाँ पे लोग अभी भी रेडियो यूज़ कर करते हैं। तो या तो आप उनको पसंद है या वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो जिसकी वजह से वो क्या अभी भी ये यूज़ करते हैं। तो जिसकी वजह से जितना भी उनको न्यूज़ चाहिए होती है एग्रीकल्चर के रिलेटेड, पॉपुलेशन के कंट्रोल के लिए, या जितना भी उनको जो भी बड़े कुछ सेंसिटिव इश्यूज़ वगैरह हैं वो रेडियो पे ही होते हैं। तो इसीलिए कभी भी जो न्यूज़ बता रहे होंगे उनको, जो ब्रॉडकास्टर्स जो होंगे रेडियो पे, उनको हमेशा ये सारी जो उनकी नीड्स वगैरह हैं रूरल पॉपुलेशन की, उनको अलग तरीके से, उनको नहीं जो वो सोचते हैं वैसे उनको बताना, उनको मतलब उनके सोच के हिसाब से उनको जो भी न्यूज़ बतानी या कोई भी एजुकेशन देनी है उनको उसके हिसाब से एजुकेशन देनी, उन लोगों के हिसाब से वो कैसे सोचते हैं उसके हिसाब से, ताकि वो उससे उसको उनको वो बुरी ना लगे और वो अच्छे से समझ जाएँ।
Various formats used for providing population education are discussion, interview, entertainment, dramas. तो अलग अलग जो फॉर्मेट्स हैं हम किन के थ्रू POPULATION EDUCATION दे सकते हैं रेडियो में, हम डिस्कशंस कर सकते हैं, हम इंटरव्यूज़ ले सकते हैं अलग अलग लोगों के जो इनके इसके रिलेटेड काम करते होंगे। इसमें एंटरटेनमेंट जो होगा उसमें हम दे सकते हैं, सॉन्ग्स के थ्रू बता सकते हैं या ड्रामास वगैरह जो रेडियोज़ पे होते हैं कंडक्ट उसके थ्रू हम लोगों को एजुकेट कर सकते हैं पॉपुलेशन के related. Radio can cover large population at a time either in small or in a big groups. तो जो हमारा रेडियो वो एक बार में ही बहुत सारी या तो छोटे ग्रुप को कवर कर लेता है पॉपुलेशन के रिलेटेड, मतलब अब जो भी मतलब एजुकेशन देता है या बहुत सारे ग्रुप को भी दे सकता है। In all countries of the world the radio is very important means of making news, broadcast, running commentaries of big events and important affairs. और अभी भी दुनिया में बहुत सारी कंट्रीज़ में जो रेडियो है उसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। जब भी कोई उनको इंपॉर्टेंट न्यूज़ बतानी होती है, ब्रॉडकास्ट वगैरह करना होता है या कोई कमेंट्रीज देनी होती है, कोई मैच होता है बहुत इंपॉर्टेंट, वो रेडियो पे कंडक्ट होता ही होता है। There are talks by experts and important person persons on population education which are very informative. और जो हमारे रेडियो इस पर बहुत सारे लोगों की तरफ एक्सपर्ट्स जो होते हैं POPULATION EDUCATION में उनकी टॉक्स होती हैं, वो बातें करते हैं इन इश्यूज़ के रिलेटेड, जिससे क्या हो जाएगा जो लोग अगर उनको सुनेंगे तो उनको वो उस पर उनको वो पसंद भी आएगी और वो उसको सुनना पसंद भी करेंगे। और जो ये टॉक्स वगैरह करते हैं ये बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव भी होती है, इससे बहुत बातें उनको समझ भी आती हैं लोगों को। उसके बाद है हमारा television. For a country like India, which has vast and inaccessible areas, television serves as one of the important media for educating the masses. तो अगर हम देखेंगे जो हमारी कंट्री इंडिया है ये एक बहुत बड़ी कंट्री है, यहाँ पे मतलब बहुत ज़्यादा एरियाज़ लंबे लंबे बहुत दूर दूर तक फैली हुई कंट्री है, जिसमें जो हमारा टेलीविज़न है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट मतलब निभा सकता है अपना लोगों को एजुकेट करने में। क्योंकि अगर आप देखोगे आज हर एक जो अर्बन एरियाज़ में ज़्यादा हर एक घर में टीवी है। It is undoubtedly a very powerful medium of mass communication. और ये मास कम्युनिकेशन का बहुत ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट और पावरफुल मीडियम है। It can be used as formal, non formal and informal agency of education. इसको हम फॉर्मल में भी यूज़ कर सकते हैं, नॉन फॉर्मल में भी यूज़ कर सकते हैं और इनफॉर्मल एजेंसी ऑफ एजुकेशन में भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा कि फॉर्मल, नॉन फॉर्मल और इनफॉर्मल क्या होता है। It attracts attention which is essential for learning. It offers a variety of programs, news, music, drama, discussions, speeches, comments, uh, live telecast of important events, scientific information and films. तो ये मतलब लोगों को कैसे अट्रैक्ट अट्रैक्ट करती है अपनी तरफ, ये बहुत सारे उनको प्रोग्राम्स ऑफ़र करती है। न्यूज़ होती है हमारे टेलीविज़न पे, म्यूज़िक होता है, ड्रामा होता है, स्पीचेस होती हैं, कमेंट्स होती हैं, डिस्कशंस वगैरह होती हैं, जिसकी वजह से ज़्यादा लोग जो हैं वो उसको देखते हैं।
It coverage, its coverage shows that it is better and more effective medium of communication as compared to all the others. तो जिस हिसाब से इतने सारे शोज़ वगैरह को कवर करती है, इसमें इतने सारे हम शोज़ देख सकते हैं, तो ये माना जाता है कि ये बाकी जितने मीडियम्स हैं उन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट मीडियम यही है। मतलब अगर हम बाकियों के साथ इसको कंपेयर करेंगे सबसे बेस्ट यही या मोर इफ़ेक्टिव यही है। Television is becoming uh, increasingly popular so much so that it may be regarded as an indispensable which has ever existed and it has revolutionized our lives in many ways. तो ये बोला जाता है क्योंकि जो हमारी जो टेलीविज़न है धीरे धीरे ये बहुत मतलब पॉपुलर हो रही है और बहुत सारे लोग भी इसको यूज़ कर रहे हैं, तो ये इसीलिए हमारी जो ये लाइफ है उसको बहुत तरीके से बदल रही है। Television can be now regarded as a vital force in our schools. और टेलीविज़न हम अपने स्कूल में भी टेलीविज़न का इस्तेमाल कर सकते हैं और ये मतलब बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट वहाँ पे भी निभाएगी। It is an instrument for the distribution of live event to millions and greater variety in dissemination of ideas and knowledge. और हम ये भी मतलब इसके थ्रू हम बहुत सारे लोगों को अलग अलग तरीक़ों से आइडियाज़ और नॉलेज दे सकते हैं। It involves the use of auditory as well as visual senses of the learner in the receiving education. इसमें ये क्यों सबसे बेस्ट है, क्योंकि आप देखो जब आप टेलीविज़न देखते हो आप उसको सुन भी सकते हो, पढ़ भी सकते हो और देख भी सकते हो, जिसकी वजह से आपकी वो अलग अलग सेंसेस को आ, ये करता है, इम्पैक्ट करता है। तो आप जिसकी वजह से आप वो फील आप करते हो अलग अलग चीज़ों को, तो आप जल्दी फिर वो रिटेन भी कर लेते हो, इसीलिए इसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना गया है। It provides uniform experience to all students when they see the basic ideas and techniques of television. तो ये सारे बच्चों को एक जैसे ही जो एक्सपीरियंसेस है वो देती हैं और बेसिक आइडियाज़ भी देती है। It is very helpful in distance learning. और जो डिस्टेंस लर्निंग है, बहुत दूर से आप जब कोई चीज़ पढ़ते हो, जब आप कॉलेज वगैरह नहीं आ पाते हो, तो अगर आप टेलीविज़न पे ही लोगों को पढ़ाना स्टार्ट करोगे तो इसमें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। जो बच्चे स्कूल नहीं आ पाते हैं, जो फार फ्लंग एरियाज़ में रहते हैं, तो अगर वो घर बैठे बैठे ही उनको अगर एजुकेशन मिलेगी तो फिर जल्दी से आप हमारी जो कंट्री है वो एजुकेट हो जाएगी। उसके बाद है newspaper. The print media in form of newspapers, magazines are popular and most effective means of influencing individuals behaviour and opinion. तो जो अब हमारा जो न्यूज़पेपर है वो प्रिंट मीडिया है, ठीक है। तो जिसमें जैसे कि इसमें न्यूज़पेपर्स आते हैं, मैगजीन्स आते हैं, और ये बहुत ज़्यादा लोगों के जो बिहेवियर है और ओपिनियन है उसको चेंज करने के लिए या इन्फ्लुएंस करने के लिए देखा गया है कि ये बहुत इफ़ेक्टिव होती है उसमें। With the spread of literacy within the country, the demand uh, demand for newspapers has grown. और जैसे ही जितने हमारी कंट्री में लोग आगे आगे पढ़ रहे हैं तो उसी हिसाब से uh, जो न्यूज़पेपर्स की डिमांड है वो भी बढ़ रही है।
क्योंकि जितने लोग पढ़े लिखे होंगे उतने वो फिर न्यूज़ पेपर्स भी पढ़ना स्टार्ट करेंगे। For educated people reading newspaper is an essential routine और वो लोग जो पढ़े लिखे हैं उनके लिए न्यूज़पेपर रोज़ पढ़ना एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है उनकी लाइफ का। Even in villages the craze craze for illiterate populace of news is satisfied by somebody reading the newspaper to them. और विलेजेस में भी क्या होता है, लोगों को बहुत मतलब शौक होता है इसका न्यूज़पेपर पढ़ने का। और वो क्या करते हैं, अगर वो खुद नहीं पढ़ते हैं वो किसी दूसरे को देखते हैं अपनी अराउंड जो भी पढ़ा लिखा होता है, फिर उसको बोलते हैं प्लीज़ मुझे ये न्यूज़ बता, पढ़ के बताओ, मुझे मैं न्यूज़पेपर पढ़ के बताओ, फिर वो उनको बताते हैं, तो उसमें न्यूज़पेपर हेल्पफुल होता है। Newspaper have certain advantages over the radio and TV as they cover more news in much greater details than other media. तो अगर हम देखें जो न्यूज़पेपर उसके जैसे टीवी और रेडियो उनसे कुछ ज़्यादा एडवांटेज फ़ायदे हैं। कैसे फ़ायदे हैं? क्योंकि ये जो न्यूज़ है उसको बहुत अच्छे तरीके से डिटेल्स में कवर करता है, जबकि वो कम डिटेल्स में उसको कवर करता है। News stories cover the latest developments in such fields as population, government, politics, sports, science, business, arts. तो जो भी न्यूज़ स्टोरीज़ वगैरह होती हैं वो जो भी हमारे आजकल चल रही हैं, लेटेस्ट होती हैं, उनको उसके ऊपर लिखा जा लिखी जाती हैं, जैसे कि पॉपुलेशन के ऊपर होती हैं, गवर्नमेंट के ऊपर होती हैं, पॉलिटिक्स के ऊपर होती हैं। It has been found by experiments that readers are better persuaded by cartoons, new, news articles and editorials in the newspaper. और ये देखा गया है कि जो रीडर्स पढ़ने वाले होते हैं वो उनको क्या पसंद होता है, ज़्यादा कार्टून्स वो पसंद करते हैं और कार्टून्स वगैरह उन पर ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं उनके सेंसेस पे। न्यूज़ हो गई, आर्टिकल्स और एडिटोरियल्स वाला जो सेक्शन होता है वो ज़्यादा पढ़ते हैं। The daily, daily newspaper can newspapers can be effective teaching aids also. These are full of information about the general economic and social life of the people of a special region and country. तो जो डेली न्यूज़पेपर्स होते हैं अगर रोज़ लोग पढ़ेंगे तो उनको क्या उसमें मतलब एक बहुत इफ़ेक्टिव टीचिंग एड है, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन से भरे हुए होते हैं और जैसे कि जनरल हमारी इकॉनमी के रिलेटेड हो गए, सोशल लाइफ के रिलेटेड हो गए और हर एक रीजन के और कंट्री अलग जो हमारी कंट्री है उसके रिलेटेड होती है इसमें न्यूज़, तो लोगों को ज़्यादा एजुकेशन मिलेगी इससे। They have found their way into the schools, colleges, universities, information centers and public libraries where they provide useful current information and specialized reading on a variety of topics. तो इसी तरीके से आप देखो, अगर आप स्कूल जाते हो, कॉलेजेस में देखते हो, अपने लाइब्रेरी में देखते हो, वहाँ पे क्या होते हैं, न्यूज़पेपर्स रोज़ होते हैं। और जब आपकी असेंबली होती है स्कूल में, वहाँ पे भी न्यूज़ बोली ही जाती है। एक पार्ट होता है वहाँ पे कोई बच्चा आता है फिर वो न्यूज़ बोलता है असेंबली में। तो इसीलिए आप देखो अगर वहाँ पे भी बच्चों को बोलेंगे न्यूज़ ऐसे पॉपुलेशन के रिलेटेड, वहाँ पे भी उनको इम्पैक्ट करेगी, है ना। तो इसीलिए जो ये न्यूज़ पेपर है वो बहुत ज़्यादा मतलब उसको धीरे धीरे ज़्यादा लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो ये भी हमारा POPULATION EDUCATION को आ, में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। देन है हमारा ऑडियो विजुअल एड्स। तो इसमें क्या आता है, audio visual aids are devices और टेक्नोलॉजिकल मीडिया और learning devices are aided added devices that help help the teacher to clarify, establish, correlate and coordinate accurate concept interpretations and Appreciations and enable him her to make learning more concrete, effective, interesting, inspirational, meaningful and vivid. तो जो ऑडियो विजुअल एड्स होते हैं, हम बोल सकते हैं कुछ डिवाइसेस हैं, चीज़ें हैं, टेक्नोलॉजिकल मीडिया हो सकता है हमारा, जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, जो एक टीचर होता है वो अपनी, जो वो जिस हिसाब से उसको पढ़ाता है वो उसको और अच्छा बना सकता है, उसको अपने कॉन्सेप्ट को और एक्यूरेट कर सकता है, वो अपने मतलब बच्चों को ज़्यादा अच्छे से पढ़ा पाएगा, जिससे जो बच्चे के लिए जो एजुकेशन होगी वो इसमें अलग अलग तरीक़ों से पढ़ाता है बच्चे को, जिससे जो बच्चे के लिए जो लर्निंग होगी वो इफ़ेक्टिव होगी, कॉन्क्रीट होगी, इंटरेस्टिंग भी होगी और इंस्पिरेशनल भी होगी। जैसे कि अभी मैं आपको पढ़ा रही हूँ, इसमें आपको समझ आ रहा है। अगर कोई टीचर ऐसे पढ़ाएगा या कोई टीचर आपको इंस्टाग्राम के थ्रू आपको नोट्स डालता है वो उसको हम बोल सकते हैं, या आप देख सकते हो कोई वीडियो, जैसे अभी ये है, इसमें आप देख भी सकते हो और आप इसमें सुन भी सकते हो। मोबाइल फ़ोन्स भी इसमें आते हैं हमारे। अगर यूट्यूब पे आप कभी कोई वीडियो देखते हो, उसमें आप वो आपको अलग अलग विजुअल्स दिखाते हैं, फिर आपको वो ज़्यादा टाइम तक याद रहती हैं वो चीज़ें, तो वो आती हैं हमारी इसमें। तो इससे जो हमारी लर्निंग होती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है। We can give a large amount of information about population education through audio visual aids. तो अगर हम ऑडियो विजुअल एड्स का थ्रू एड्स का अगर इसमें इस्तेमाल करेंगे, यूज़ करेंगे POPULATION EDUCATION में, तो हम बहुत एजुकेशन इंफॉर्मेशन दे सकते हैं बच्चों को POPULATION EDUCATION के related. These aids have great value from the point of view of teachers as well as students. तो टीचर्स के लिए भी बहुत, अगर टीचर्स के हिसाब से देखिए उसमें भी ये हेल्पफुल होता है, और अगर स्टूडेंट्स के हिसाब से देखें उसमें भी जो ऑडियो विजुअल एड्स होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। They play a significant role in achieving the teaching learning objectives related with the subjects of stu-, school curriculum. तो ये मतलब अगर स्कूल करिकुलम में जो हमारे सब्जेक्ट्स होते हैं उनके रिलेटेड अगर हमें कोई बच्चों को चीज़ पढ़ानी है उसके रिलेटेड ये उन ऑब्जेक्टिव्स को फुलफ़िल कराने के लिए ये बहुत हेल्पफुल होता है और इम्पॉर्टेंट भी है। The aim of teaching with technology, uh, technological media is clearing the channel between the learner and things that are worth living learning. तो, अ, जो इसका मेन एम क्या होता है ये कि अगर हम टेक्नोलॉजिकल मीडिया के थ्रू अगर बच्चों को पढ़ाएँगे तो जो एक चैनल है एक लर्नर और जो उसको चीज़ें पढ़नी है, ज़रूरी पढ़नी है, अगर वो उसको पढ़ानी है तो उसमें ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। The teachers must show as well as tell. तो इसीलिए टीचर्स को दिख-, जब वो कोई चीज़ बताते हैं आपको तो उनको वो दिखानी भी है, अगर वो आपको दिखाएँगे तो वो आपको ज़्यादा टाइम तक याद रहेगी। The audio visual aids provide significant gains in information learning, retention and recall, thinking and reasoning, activity, interest, imagination and personal growth and development. तो जो ऑडियो विजुअल एड्स होते हैं ये आपको बहुत हेल्प करते हैं इंफॉर्मेशन लर्न करने में, नई इंफॉर्मेशन लर्न करने में, कोई चीज़ बहुत टाइम तक याद रख, याद रखने में और याद करने में, सोचने में, रीजनिंग करने में, कोई एक्टिविटी करने में, अपने इंटरेस्ट को बढ़ाने के लिए, इमेजिनेशन बढ़ाने के लिए और पर्सनल ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए ऑडियो विजुअल एड्स जो होते हैं ये आपको बहुत हेल्प करते हैं। So we should make use of audio visual aids in teaching learning. तो इसीलिए अगर हमें टीचिंग लर्निंग जो हमारे प्रोसेस है इसमें जो पढ़ाई लिखाई का जो प्रोसेस है या पढ़ाई पढ़ाने और पढ़ने का जो प्रोसेस है उसके अगर उसमें हम ऑडियो विजुअल एड्स का यूज़ करेंगे तो जो हमारी जो टीचिंग लर्निंग जो ये प्रोसेस है ये बहुत हेल्पफुल रहेगा।